Hello friends, welcome back to my channel. Friends, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप एक बहुत ही इंप्रेसिव रिपोर्ट कैसे लिख सकते हैं। और जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते होंगे कि क्लास टेंथ का जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें राइटिंग सेक्शन में दो क्वेश्चन होते हैं। एक तो हमें लेटर लिखना होता है और एक या तो हम रिपोर्ट लिखें या फिर एक डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ लिखें। या तो रिपोर्ट लिखना होता है या फिर एक पैराग्राफ लिखना होता है किसी भी टॉपिक पर। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप एक बहुत ही इंप्रेसिव रिपोर्ट कैसे लिख सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये रिपोर्ट होता क्या है, जैसे आपने कोई एक्सीडेंट देखा, कोई दुर्घटना देखी, या फिर आप किसी इवेंट में गए हुए हैं, कोई इवेंट हो गया जैसे फेयरवेल पार्टी हो गया या फिर रिपब्लिक डे हो गया या फिर इंडिपेंडेंस डे हो गया, कोई भी प्रोग्राम हो, तो अगर यहाँ पे आप गए हैं तो वहाँ पे जाने के बाद, या फिर मान लीजिए आप चिड़ियाघर देखने गए हैं, तो वहाँ पे जो कुछ भी हुआ, जब आप वहाँ पे गए थे आपने जो कुछ भी देखा, जो कुछ भी वहाँ पे हुआ, ये सारी चीज़ों की रिपोर्ट आपको बतानी होती है। और रिपोर्ट लिखते समय आपको ध्यान देना है फ्रेंड्स कि इसमें आपको सारी घटना एक क्रम से बतानी है कि वो घटना कब हुई, कहाँ हुई, कैसे हुई, तो सब कुछ आपको इसमें पूरा डिटेल बताना होता है। और रिपोर्ट लिखते समय आपको ध्यान देना चाहिए कि इसमें फ्रेंड्स आप ज़्यादातर इनडायरेक्ट स्पीच या फिर पैसिव वॉइस का यूज़ करेंगे। रिपोर्ट लिखते समय इनडायरेक्ट स्पीच या फिर पैसिव वॉइस का यूज़ अधिकतर किया जाता है। और सबसे पहले आप इसका फॉर्मेट समझ लीजिए। पहले आप इसमें जो टाइटल है इसको लिखेंगे। जैसे Republic Day Celebration पर ये हमने आपको एक रिपोर्ट लिखना बताया है, तो सबसे पहले यहाँ पे टाइटल लिखा गया Republic Day Celebration, और इसके बाद आप नीचे बाय करके फिर अपना नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। बाय के बाद आप यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि अगर Republic Day Celebration पर रिपोर्ट लिखने के लिए दे दिया जाए तो आप कैसे लिख सकते हैं इसको। तो आप यहाँ पे सबसे पहले स्टार्टिंग कर सकते हैं कि our school celebrated the Republic Day ceremony yesterday. और वैसे तो अगर कोई अदर इवेंट यहाँ पे होता तो आपको यहाँ पे डेट और डेट भी लिखना होता, यहाँ पे आप डेट भी लिख सकते थे और डेट लिखना ज़रूरी भी है। लेकिन अब यहाँ पे रिपब्लिक डे की बात हो रही है और ये तो सबको पता है कि रिपब्लिक डे किस डेट को मनाया जाता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे डेट मेंशन नहीं किया है। अगर कोई अदर इवेंट है जैसे फेयरवेल पार्टी हो गया या फिर आप किसी जू में गए हैं, तो जिस डेट को आप गए हैं या फिर जिस डेट में वो इवेंट हुआ वो डेट आपको यहाँ स्टार्टिंग में लिखना होगा। तो यहाँ पे हमने बताया कि our school celebrated the Republic Day ceremony yesterday, यानी कि हमारे स्कूल ने कल रिपब्लिक डे सेरेमनी मनाया। With great pomp and show, यानी कि बड़े ही धूमधाम से। With great pomp and show का मतलब है बड़े ही धूमधाम से, या फिर विद ग्रेट स्प्लेंडर भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो our school celebrated the Republic Day ceremony yesterday, यानी कि हमारे स्कूल ने कल रिपब्लिक डे सेरेमनी सेलिब्रेट किया with great pomp and show, यानी कि बड़े ही धूमधाम के साथ।
और इसके बाद आप बता सकते हैं कि द स्कूल वॉज डेकोरेटेड, यानी कि जो कुछ भी आपने वहाँ पे देखा ये सब कुछ आपको एकदम क्रम से बताना है, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक क्या क्या हुआ, बस यही चीज़ आपको बताना है। अगर आप अपने ही स्कूल का, अपने स्कूल में जैसे मनाया जाता है Republic Day, उसको ध्यान में रख के अगर आप इसको लिखते हैं तो आप बहुत ही आराम से इसको लिख पाएंगे, वो भी एकदम क्रम से इसको लिख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे बताया गया कि द स्कूल वॉज डेकोरेटेड, यानी स्कूल को सजाया गया, विद फ्लैग्स यानी कि झंडों से, स्कूल को झंडे से सजाया गया, and posters of freedom fighters, और फ्रीडम फाइटर्स के पोस्टर से सजाया गया। द स्कूल वॉज डेकोरेटेड यानी पूरे स्कूल को सजाया गया, विद फ्लैग्स यानी झंडे से, and posters of freedom fight fighters और फ्रीडम फाइटर्स के तस्वीरों से सजाया गया। The celebration begin with the flag hoisting ceremony. और ये तो हम सभी को पता है कि चाहे Republic Day हो चाहे इंडिपेंडेंस डे हो, उसमें सबसे पहला प्रोग्राम क्या होता है, फ्लैग हॉस्टिंग होता है। तो ये चीज़ आप सबसे पहले बताएंगे कि the celebration begin with the flag hoisting ceremony, यानी कि ये जो सेलिब्रेशन है वो फ्लैग हॉस्टिंग सेरेमनी से स्टार्ट हुआ, यानी कि झंडा फहराने से लेकर शुरू हुआ ये programme. This was followed by a drill march led by the students of the school. और इसके पहले क्या हुआ था, इसके पहले स्कूल के स्टूडेंट्स ने ड्रिल मार्च किया था, यानी कि फ्लैग हॉस्टिंग के पहले स्कूल के स्टूडेंट्स ने क्या किया था, ड्रिल मार्च किया था। A beautifully decorated stage was constructed in the school field. और स्कूल के फील्ड में एक बहुत ही सुंदर सा स्टेज सजाया गया, स्टेज बनाया गया। अ ब्यूटीफुली डेकोरेटेड यानी बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया हुआ स्टेज वॉज कंस्ट्रक्टेड यानी कि बनाया गया, बहुत सुंदर तरीके से सजाया हुआ एक स्टेज बनाया गया इन द स्कूल फील्ड यानी स्कूल के फील्ड में। और किस लिए, फॉर द कल्चरल प्रोग्राम यानी कि सांस्कृतिक कार्यक्रमों के लिए। For the cultural programme, cultural programme के लिए स्कूल के फील्ड में एक बहुत ही अच्छा सा स्टेज बनाया गया। तो ये आप बता सकते हैं इसमें टू टेक प्लेस यानी कि कल्चरल प्रोग्राम होने के लिए। लाइक ऑल अदर ईयर्स, इसके बाद आप बता सकते हैं कि लाइक ऑल अदर ईयर्स यानी कि अन्य वर्षों की तरह, लाइक ऑल अदर ईयर्स अन्य वर्षों की तरह, students as well as teachers यानी कि स्टूडेंट्स ने और साथ ही साथ टीचर्स ने भी participated in the function, function में हिस्सा लिया। और हर साल की तरह स्टूडेंट्स ने और साथ ही साथ टीचर्स ने भी फंक्शंस में हिस्सा लिया। और इसके बाद आप कह सकते हैं कि finally the principal of our school went on the stage, और अंत में हमारे स्कूल के जो प्रिंसिपल हैं वे स्टेज पर गए and delivered a short speech, और उन्होंने एक शॉर्ट स्पीच दिया। और लास्ट में आप बता सकते हैं कि दस यानी कि इस प्रकार the beautiful ceremony came to an end with sweet distribution, और इसके बाद मिठाई बांटने के साथ साथ ये पूरा जो समारोह है ये समाप्त हुआ।
तो thus the beautiful ceremony came to an end, यानी कि इस प्रकार यह सुंदर समारोह समाप्त हुआ, विद स्वीट डिस्ट्रीब्यूशन, यानी मिठाई बांटने के साथ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स अगर देखा जाए तो Republic Day के दिन जो भी कुछ होता है ये सब कुछ आपको यहाँ पे बताया गया एकदम सीरियल वाइज, और आपको ऐसे ही रिपोर्ट लिखना है। अगर आप कहीं भी जाते हैं, किसी इवेंट में जाते हैं, मान लीजिए कहीं विजिट करने जाते हैं, ताजमहल देखने गए, चिड़ियाघर देखने गए, या फिर आपने कोई एक्सीडेंट देख लिया, तो वहाँ पे जो कुछ भी आपने देखा, जो कुछ भी हुआ, वो सारी घटना, वो सारी बातें आपको रिपोर्ट में बतानी होती हैं। तो I hope अब आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया होगा कि आप एक रिपोर्ट कैसे लिख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ हमारे वीडियोज़ को शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.